दूध से बनाए एक ऐसा फेस पैक जो चेहरे की करता है नेचुरल तरीके से वैक्सिंग। साथ ही आपके चेहरे पर से सारी टैनिंग दूर करता है, आपकी स्किन को क्लियर बनाता है, गोरी बनाता है, ग्लोइंग बनाता है और आपके चेहरे पर नेचुरल ग्लो लेकर आता है। इसे यदि नियमित तौर पर यूज़ किया जाए तो आपके चेहरे की जो, चेहरे के बालों की जो ग्रोथ होती है ना, वो टेन परसेंट कम हो जाती है और धीरे धीरे करके तो आना ही बंद हो जाएंगे और आपका चेहरा बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। बेस्ट रिजल्ट्स के लिए हफ्ते में दो बार आपको इसको लगाना है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Please Susbcribe कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है।
इस पैक को बनाने के लिए सबसे पहली चीज़ जो मैं यहाँ पे ले रही हूँ वो है राइस फ्लोर यानी कि चावल का आटा। दूसरी चीज़ जो इसमें हम डालेंगे वो है बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर। बेसन में क्लीनिंग प्रॉपर्टीज़ होती है। उसके बाद जो हम लेंगे यहाँ पर वो है आधा चम्मच चीनी यानी कि शुगर। शक्कर हमारे त्वचा को नेचुरली एक्सफोलिएट करती है। एक पिंच यहाँ पर डालेंगे हल्दी पाउडर जो कि हमारी त्वचा को लाइटन और ब्राइटन करने में हमारी मदद करती है। अब इसमें मिलाएंगे हॉट मिल्क यानी कि गर्म दूध। गर्म दूध इसीलिए दोस्तों क्योंकि शुगर जो है यहाँ पर हमारी मेल्ट हो जाएगी इससे, और जो चावल का आटा है वो क्रीमी टेक्सचर ले लेगा। बेसन अच्छी तरीके से आपकी स्किन को क्लीन करता है डीपली। चावल का आटा जो है आपकी स्किन पर से डेड स्किन सेल्स को रिमूव करता है। थोड़ा सा वो दरदरा होता है दोस्तों, इसीलिए सारी मृत कोशिकाओं को दूर कर आपकी स्किन को ये ग्लोइंग बनाता है। साथ ही साथ टैनिंग को भी बहुत तेज़ी से रिमूव करता है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें मिलाएंगे हम नींबू का रस। कुछ बूंदें ही यहाँ पर नींबू के रस की मिला रही हूँ। अगर आपको सूट नहीं करता है तो बिल्कुल आप स्किप स्किप कर सकते हैं, लेकिन यदि इसको सूट करता है तो आप नींबू का रस यहाँ पर ज़रूर मिलाएं। अब आखिरी में हम इसमें मिलाएंगे नारियल का तेल यानी कि कोकोनट ऑयल। ऑयल डालना इस रेमेडी में बेहद ही ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि ये आपकी स्किन को मॉइस्चराइज रखता है, हाइड्रेटेड बनाए रखता है। और यदि आपकी स्किन मॉइस्चराइज रहती है, ड्राई नहीं रहती, तो आपकी स्किन पर समय से पहले फाइन लाइंस, झुर्रियाँ आने नहीं पाती है और लंबे समय तक आप अपनी स्किन को यंग बनाए रख सकते हैं। अब यहाँ पर सारी चीज़ें आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से मिक्स हो गई है। अब इस पैक को ना आपको अच्छे थिक लेयर में आपके पूरे चेहरे पर लगाना है। इस पैक को लगाने से पहले आपको पूरा अपना चेहरा अच्छे से साफ़ कर लेना है, क्लीन कर लेना है। आप चाहे तो अच्छे से फेस वॉश से धो लीजिए या फिर रोज़ वाटर से क्लीन कर लीजिए। डर्ट, धूल, मिट्टी, गंदगी नहीं होनी चाहिए। अब इस पैक को ना थिक लेयर में अपने पूरे चेहरे पर आप लगाइए। जो हमारे चेहरे पर छोटे-छोटे से रुए होते हैं ना, छोटे-छोटे से जो बाल होते हैं, उसे ये बहुत तेज़ी से हटा देता है और एक ही बार में छोटे-छोटे से जो रुए हैं ना वो निकल जाएंगे आपके।
और ये जो पैक है दोस्तों, ना केवल एक्स्ट्रा हेयर ग्रोथ निकालने के लिए है, बल्कि आपकी स्किन को ये ब्राइटन अप भी करता है, ग्लोइंग भी बनाता है, दाग धब्बों को दूर करता है। अब जब आप इसको लगा लेंगे ना तो आपको पूरा इसको 100% ड्राई नहीं करना है, आपको इसको 85% तक, 80-85% तक ड्राई करना है। उसके बाद आपको इसको निकालना कैसा है तरीका मैं आपको बता दूंगी वीडियो के एंड में, और उस तरीके से ही आपको इस पैक को निकालना है जिससे कि आपको इसका 100% रिजल्ट मिलेगा। बस आपको इसको लगा लेना है अपने चेहरे पर। गर्दन पे भी मैं इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि गर्दन का जो कलर है धीरे धीरे करके का-, काला पड़ने लगता है अगर आप गर्दन को अवॉइड करते हैं तो। तो इसीलिए आपको अवॉइड बिल्कुल भी नहीं करना है। जो भी पैक आप अपने चेहरे पर लगाएं, अपनी गर्दन पे भी आप ज़रूर लगाएं। अब बस इस पैक को आप सूखने दीजिए 80% तक। तो देखिए दोस्तों, 80% ये जो पैक है मेरा सूख चुका है। अब इसको निकालना है आपको अपर, अपवर्ड डायरेक्शन में, और आपको इसको ना अपवर्ड डायरेक्शन में रगड़ते हुए निकालना है, जिससे कि छोटे-छोटे जो रुए होते हैं ना वो सारे निकल जाएंगे। ये ना सिर्फ आपके एक्स्ट्रा बाल को निकालता है बल्कि आपके चेहरे के लिए एक ये गिफ्ट है दोस्तों। आपके चेहरे को ना ये ग्लोइंग बनाता है, सुंदर बेदाग बनाता है, आपके चेहरे से सारी डेड स्किन को निकालता है और आपकी स्किन को इंस्टेंट ब्राइटनेस देता है। और इसका जो रेगुलर यूज़ है आपके चेहरे पर नेचुरल ग्लो लाता है। हफ्ते में 2 बार आपको इस पैक को लगाना है, इसी स्टेप को फॉलो करना है। और जब आप इसको रगड़ लीजिए थोड़ा-थोड़ा सा, उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश कर लीजिए। इसके बाद आपको स्किन आपकी इतनी सॉफ्ट लगेगी ना कि आपको कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप चाहते हैं तो फिर भी आप मॉइस्चराइज़र या सनस्क्रीन लगा सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसी लगी? वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।